आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपना password जो है उसे Google पर save करना चाहते हो, चाहे वो किसी ऐप का password हो या किसी वेबसाइट का, आप उसे इजीली Google पर save कर सकते हो, ठीक है। तो कैसे Google पर अपने passwords को save करना है और यूजर नेम को साथ में, वो इसमें Video में बताने वाला हूं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि ये मैं password manager में आया था, यहाँ पे हमको ये देखने के लिए मिलता है। अब हम लोग चलते हैं बैक, ठीक है। अब मैं सबसे पहला तरीका आपको बता देता हूं कि कैसे आप password को किसी save कर सकते हो। तो लेट सपोज आपको आ, किसी भी आईडी password आपको याद है, आप चाहते हो कि आप कभी उसे भूलो ना, आप उसे save करना चाहते हो, तो आपको क्या करना है, आपको अपना क्रोम ओपन करना है, Google क्रोम, ठीक है। Google क्रोम ओपन करने के बाद आपको राइट साइड में ऊपर की तरफ थ्री डॉट्स दिख रही है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से चले जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आप जैसे ही जाओगे, यहाँ पे आपको सर्च इंजन के जस्ट नीचे ऑप्शन मिल जाता है password manager का। password manager पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए जितने password आपने save कर रखे होंगे वो होगा। अगर आप कोई एक नया password ऐड करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे प्लस आइकन मिलता है सर्च के जस्ट बगल में, यहाँ पे, तो इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे आप क्लिक करते हो आपको साइट का नाम ऐड करना है कि कहाँ की कौन सी साइट का आप password save कर रहे हो। ऐप आपको सिलेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पे ऐप आपके फोन में जितने भी होंगे आप उस पर से सेलेक्ट कर सकते हो। लेट सपोज मैं यहाँ पे where is my train select कर देता हूँ, ठीक है। यूजर नेम जो भी है वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। password कुछ भी है, मैं कुछ भी यहाँ पे टाइप करके लिखे दे रहा हूँ क्योंकि मेरी कोई आईडी तो इस पे है नहीं, ठीक है। ये भी मैंने ऐसे ही कर दिया। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको कर देना है save, ठीक है। जैसे ही आप save करोगे वो password जो है वो इसमें save हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप password को save कर सकते हो। दूसरा तरीका ये है कि जब आप कोई आईडी नहीं क्रिएट करते हो या फिर लॉगिन करते हो तो वहां पे भी save का ऑप्शन आता है, मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे कि यहाँ पे एक रैंडम वेबसाइट है, इस पे मैं साइन अप करने जा रहा हूँ। साइन अप करने के बाद मैं यहाँ पे जो आ, मेरा अकाउंट है उस पर password जो है उसे save करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ईमेल आईडी भी डाल दी, password हम लोग कोई भी सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, I am not a robot. और उसके बाद हम लोग क्लिक करेंगे क्रिएट अकाउंट। क्रिएट अकाउंट जैसे ही आप करेंगे ऊपर save password आ गया, save पे क्लिक कर दो, आपका password जो है वो save हो जाएगा। तो इसी तरह आप किसी भी वेबसाइट या फिर किसी भी ऐप पर लॉगिन करोगे तो password save का ऑप्शन आएगा ऊपर Google की तरफ से, ठीक है, उसे आप save कर लो। और उसके बाद जब आपको ढूंढना होगा तो आप फिर से क्रोम में जाकर सेटिंग्स में जाओ और अपना password आप देख सकते हो इजीली, ठीक है, password manager में। और अगर आप उस वेबसाइट पर जाओगे भी, ठीक है, वेबसाइट पे अगर लेट सपोज आप गए तो वहां पे ऑटोमेटिकली जैसे ही आप उस पर पुट करोगे ईमेल या फिर यूजर नेम डालने के लिए, वहां पे तुरंत आ जाएगा कि आपका password सेव्ड है। आप अगर क्रेडेंशियल्स वही चाहते हो तो आप लॉगिन कर सकते हो। तो इस तरीके से आप password को save करके उसका यूज कर सकते हो किसी भी वेबसाइट या फिर ऐप पर, ठीक है। आप कभी password नहीं भूलोगे। तो उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.